हेलो स्टूडेंट्स, आज हम एसएसटी के अंतर्गत ज्योग्राफी में earth and our lives text book से lesson number two the earth and the moon का पार्ट टू लेकर आए हैं। उम्मीद है ये वीडियो भी आपको बहुत पसंद आएगी और इसका जो हिंदी अनुवाद है वो भी आपको अच्छे से समझ में आएगा। चलिए शुरू करते हैं। तो कल बच्चों हमारा जो टॉपिक चल रहा था वो चल रहा था चंद्रमा की गतियाँ। तो उसमें जो चंद्रमा है वो अपनी अक्ष पर और पृथ्वी के चारों ओर घूमता है, यही बताया था ना। अब यहाँ पर आप चित्र देख रहे हैं कि बोतल के माध्यम से और बीच में बॉल है उसके माध्यम से ये बताने की कोशिश की गई है कि चंद्रमा किस तरीके से अपनी अक्ष पर और किस तरीके से वो पृथ्वी के चारों ओर घूमता है। तो आइए हम इसको समझते हैं। तो लिखा हुआ है बच्चों लेट्स अंडरस्टैंड. अंडरस्टैंड का मतलब है समझना। आओ समझते हैं। तो उसके लिए क्या करेंगे आप, टेक लेंगे अ बिग बोतल, बॉटल माने बोतल, एक बोतल लेंगे विद अ लेबल, जिस पर एक लेबल लगा हुआ, जैसे ये लेबल है, ये लेबल है और ये लेबल है और इसके लेबल इसके सामने होगा, वो दिखाई नहीं दे रहा है। तो ऑन इट यानी बोतल पर क्या लगा हो, एक लेबल लगा हो, चिप्पा लगा हो, गाँव में कह देते हैं इसको, चिप्पा लगा हो। एंड अज्यूम और मान लें इस बोतल को, इट माने बोतल को मान लें टू बी द मून, यानी इसको आप चंद्रमा माने, ये भी चंद्रमा है, ये भी मून है और ये भी मून है और ये भी मून है। तो हम क्या करें, अज्यूम का मतलब होता है मानना। अब नाउ माने अब, अज्यूम मान लें अब बॉल, ये बॉल है इसको क्या मान लें, एज के रूप में मान लें अर्थ, ये पृथ्वी है, ये जो है पृथ्वी है, इसको पृथ्वी मान लें। एंड देन और फिर देन माने फिर, रोटेट मतलब घुमाएं द बोतल, इस बोतल माने बोतल को घुमाएं, इन ए वे इस तरीके से, इन ए वे माने इस तरीके से घुमाएं दैट की इट्स लेवल, इसका जो चिप्पा है, उसकी जो चिप है सॉरी, ऑलवेज हमेशा फेसेस सामने रहे, उसका चेहरा रहे, यानी जो लेवल है उसका चेहरा रहे द बॉल, बॉल के सामने रहे। यानी ये इसका देखिए, ये बॉल के सामने है, इसका जो लेवल का फेस है वो इसके सामने है, और ये इसका जो लेवल है वो इस बॉल के सामने है, और इसका जो दिखाई नहीं दे रहा वो इसके सामने है। इस तरीके से आप उस बोतल को घुमाएंगे, यानी इस तरीके से इसको रोटेट करेंगे, इसको भी घुमाएंगे, इसको भी घुमाएंगे, इसको भी घुमाएंगे, राइट। नाउ, नाउ माने फिर, यू विल फाइंड तो आपको मिलेगा, आप, आप पाएंगे दैट की यू हैव टू कंटिन्यूअस लगातार रोटेट द बोतल, यानी आप जो चाह इसका लेवल बॉल की तरफ रहे तो उसको क्या करेंगे आप, यहाँ से जब यहाँ लाएंगे तो इसको घुमाते रहेंगे, और क्योंकि लेवल जो है बॉल की तरफ रखना है तो जाहिर सी बात है इसको आप घुमाएंगे।
इन ऑर्डर टू किस लिए घुमाएँगे कि कीप माने रहे, द लेवल माने वो चिप, फेसिंग टुवार्ड्स, टुवार्ड्स माने की ओर द बॉल, यानी जो लेवल है वो बॉल की तरफ रहे, इसके लिए आप क्या करेंगे, वो आप घुमाएँगे उसको। द रिवॉल्विंग और घुमाते हुए ये घूमना और बोतल, बोतल का इन दिस वे, इस तरीके से जो बोतल को आप घुमा रहे हैं वो इज इक्वालेंट, इक्वालेंट माने समान, टू द रेवोल्यूशन। रेवोल्यूशन का मतलब मैंने बच्चों कल बताया था परिक्रमा, इसका मतलब है परिक्रमा, परिक्रमा ऑफ द मून, यानी जो आप लेवल पृथ्वी, अ, बॉल की तरफ रहे, इसके लिए आप जो है इसको घुमा रहे थे, तो इसका मतलब ये चंद्रमा को माना था आपने बोतल, जो कि अराउंड द अर्थ, जो कि क्या कर रहा है, ये जो है पृथ्वी के चारों ओर घूम रहा है। और इसका जो आप लेवल को इस तरीके से घुमा रहे थे बोतल को बार बार, कि लेवल जो है किसकी तरफ रहे, पृथ्वी की तरफ रहे, तो इसलिए ये था इसका अपनी अक्ष पर घूमना। और ये जो बोतल यहाँ से आ गई, ये यहाँ आ गई, ये है इसके अर्थ के चारों ओर घूमना। तो बोतल इसमें क्या है, अ, चंद्रमा है, और ये जो बॉल है वो अर्थ है। तो ये समझाया है कि हमें इस लेवल का एक ही भाग हमें पृथ्वी से दिखाई देता है, यानी चंद्रमा का एक ही भाग हमें दिखाई देता है। तो ये इससे सही साबित हो गया कि चंद्रमा हमें पूरा दिखाई क्यों नहीं देता है, उसका हमें एक ही भाग दिखाई देता है। अब अगले टॉपिक पर चलते हैं, फेसेस। फेसेस का मतलब है यहाँ पर कलाएं। कलाएं किसकी कलाएं? मून की, चंद्रमा की कलाएँ होती हैं। देखिए यहाँ चंद्रमा कैसा है, यहाँ कैसा है, यहाँ कैसा है। और आपने भी देखा होगा कि कभी चंद्रमा इस तरीके से दिखाई देता है, कभी इस तरीके से दिखाई देता है, कभी पूरा दिखाई देता है। तो ये कैसा होता है, आइए हम इस टॉपिक को समझेंगे। यू माने आपने, ऑब्जर्व माने देखा होगा, महसूस मतलब देखा होगा, डिफरेंट माने भिन्न भिन्न, फेजेस मतलब कलाएँ, ऑफ किसकी, चंद्रमा की। एवरीडे माने रोजाना, रोजाना आप देखते हैं कि चंद्रमा की हम कई सारे फेजेस कलाएँ देखते हैं। इट स्टार्ट्स, इट स्टार्ट ये शुरू होता है विद आ सिकिल। सिकिल का मतलब होता है हसिया, लाइक शेप, यानी इसकी जो शुरुआत होती है वो इस तरह से रहती है, ऐसे ये हसिया होता है एक इस टाइप की। एंड बाय इंक्रीजिंग, इंक्रीजिंग माने बढ़ना, एवरी नाइट हर रात को, बिकम्स माने हो जाता है, अब बिग माने एक बड़ा सा, राउंड माने चारों ओर, प्लेट माने एक तस्तरी, यानी फिर जो है धीरे धीरे बढ़ता हुआ, हंसी से बढ़ता हुआ, फिर इसका आकार जो है बिल्कुल फुल मून हो जाता है ये, यानी एक प्रकार से जिसे हम लोग कहते हैं पूर्णिमा। आफ्टर दिस, इसके बाद इट स्टार्ट्स, फिर शुरू होता है, या फुल मून के बाद फिर क्या होता है, डिक्रीजिंग, कम होना होता है, डिक्रीजिंग माने कम होना, एंड फाइनली और आखिरकार बिकम्स हो जाता है इनविजिबल, और फिर ये अदृश्य हो जाता है।
आफ्टर आफ्टर माने फिर बाद, आफ्टर दिस के बाद इट अगेन स्टार्ट्स होता है इंक्रीजिंग माने बढ़ना, फिर ये बढ़ना शुरू होता है। एंड एंड द साइकिल, और इसका जो साइकिल का मतलब यहाँ पर साइकिल का मतलब है चक्र, गोज ऑन जारी रहता है। कहने का मतलब कभी इसका बढ़ना कभी घटना, ये चक्र चलता रहता है। द नाइट ऑन विच, रात जिस पर द मून चंद्रमा अपीयर्स दिखाई देता है टू बी राउंड, यानी वो रात, उस रात को जब चंद्रमा हमारा बिल्कुल राउंड होता है पूरा, तो लाइक किसकी तरह, ए प्लेट, जैसे हमारी तस्तरी होती है खाने वाली जो प्लेट होती है, उस प्लेट की तरह होता है, तो उस कॉल्ड तो कहते हैं फुल मून, तो उसको हम कहते हैं फुल मून, जिसको हम कहते हैं पूर्णिमा, राइट। नेक्स्ट सेंटेंस है द नाइट, वो रात ऑन विच जिस पर द चंद्रमा मून इज नॉट विजिबल दिखाई नहीं देता, विजिबल में दिखाई नहीं देता, एट ऑल बिल्कुल, इज कॉल्ड कहते हैं the new moon. New moon को मतलब आप हिंदी में लिख लें अमावस्या। जब चंद्रमा दिखाई नहीं देता है बिल्कुल तो वो कहते हैं उसको अमावस्या। तो द फुल मून पूरा चंद्रमा एंड द न्यू मून जो बिल्कुल दिखाई ना दे यानी अमावस्या, ऑकर्स माने होती है ओनली वंस एक बार, वंस माने एक बार, इन ए मंथ माने एक महीने में, यानी महीने में एक बार अमावस्या होती है और एक बार क्या होती है, पूर्णिमा होती है, इन ए मंथ एक महीने में। द डे वो दिन, टुडे चेंजेस बदलता है, इन द शेप आकार of the moon are called, यानी चंद्रमा का ये आकार जो बदलता है उसको हम कहते हैं फेजेस ऑफ द मून। इसको ही हम कहते हैं चंद्रमा की कला। यही कलाएं कहलाती हैं कि कभी चंद्रमा बढ़ गया, कभी छोटा हो गया, कभी पूर्णिमा हो गई है, तो कभी अमावस्या हो गया। ये जो विभिन्न प्रकार की जो कलाएं हैं इसी को ही हम फेजेस कहते हैं। देखिए ये चित्र में सब इनकी कलाएं दी हुई हैं और देखिए इनको ये इनके नाम हैं वार्निंग क्रेसेंट, न्यू मून हो गया, ये वैक्सिंग क्रेसेंट है, ये इन कलाओं के नाम हैं। इसकी मैं बाद में बता दूंगा इसके अलग से। आगे चलते हैं। द फोर्ट नाइट, फोर्ट नाइट का मतलब बच्चों लिख लो, ये ग्लोसरी में भी शब्द है। फोर्ट नाइट का मतलब है पखवाड़ा, यानी पखवाड़े को मतलब आप ऐसे मान लीजिए, पखवाड़े को हम कहते हैं कि पंद्रह दिनों की अवधि, जिसे पक्ष भी कहते हैं। पंद्रह दिन की अगर टाइम होता है उसको हम पखवाड़ा कहते हैं। फ्रॉम द न्यू मून यानी अमावस्या से टू द फुल मून पूर्णिमा, यानी अमावस्या से पूर्णिमा तक, in an ascending order. Ascending का मतलब क्या होता है? असेंडिंग का मतलब है बढ़ता हुआ। पूर्णिमा से अमावस्या, सॉरी असेंडिंग का मतलब घटता हुआ क्रम, घटता, ठीक है। न्यू मून है, अमावस्या है, अमावस्या ये है, और फुल मून का मतलब है पूर्णिमा। अमावस्या से पूर्णिमा के लिए असेंडिंग, असेंडिंग का मतलब ये अभी ये गलत है, बढ़ता हुआ है, असेंडिंग मतलब बढ़ता हुआ, तो बढ़ेगा, यानी धीरे धीरे ऐसा होगा फिर बड़ा होगा, तो बढ़, बढ़ा हुआ क्रम रहेगा। इज कॉल्ड शुक्ल पक्ष, तो उसको हम कहते हैं शुक्ल पक्ष। द फोर्टनाइट वो पंद्रह दिन, फुल मून फुरम माने से, फुल मून का मतलब होता है पूर्णिमा, और टू द न्यू मून अमावस्या, यानी पूर्णिमा से अमावस्या तक इन एंड डिसेंडिंग ऑर्डर, घटता हुआ क्रम जो होगा वो इस कहलाएगा कृष्ण पक्ष। यानी जब जब पूर्णिमा से अमावस्या की तरफ जाएंगे तो वो कृष्ण पक्ष है, और जब अमावस्या से पूर्णिमा की तरफ जाएंगे तो वो शुक्ल पक्ष है। तो ये दो होते हैं शुक्ल पक्ष, जिसे गांव में कहते हैं उजाला पाक और इसे कहते हैं अंधियारा पाक, राइट, गांव में महिला कहती हैं। तो ये पंद्रह पंद्रह दिन का टाइम होता है। ड्यू टू के कारण द रोटेशन, रोटेशन का मतलब क्या है बच्चों? रोटेशन का मतलब है घूमना। तो ड्यू टू माने के कारण, द रोटेशन माने घूमना, किसका? पृथ्वी का। इट टेक्स लेता है, यानी चंद्रमा जो है वो पृथ्वी के चारों ओर घूमने में 29 डेज 29 दिन, 12 आवर्स 12 घंटे, 44 मिनट 44 मिनट लेता है। For the moon to complete one phase of the full moon to another, another माने दूसरा, यानी पृथ्वी के घूमने के कारण एक पूर्णिमा से दूसरी पूर्णिमा तक अपनी कलाओं को पूरा करने में चंद्रमा को 29 दिन 12 घंटे 44 मिनट लगते हैं। तो दिस ड्यूरेशन, इस टाइम को, ड्यूरेशन माने अवधि को, इस कॉल्ड माने कहते हैं ल्यूनर मंथ, इसको हम कहते हैं चंद्रमास। क्या कहते हैं हम? चंद्रमास। तो बच्चों आई होप ये आपको इंग्लिश मीडियम जो स्कूल चल रहे हैं U.P. बोर्ड के, उसमें जो इंग्लिश की बुक है उसका हिंदी अनुवाद अच्छे से समझ में आया होगा। इस तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, और आज के लिए इतना ही। Thank you very much.